Sat shri akal kissan veero, नमस्कार। उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे और अच्छे अच्छे कामों में खूब अच्छे से बिजी होंगे। आज मैं एक नए खास तरीके की वीडियो लेके आया हूँ, थोड़ा अलग लेके आया हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप पशुओं के लिए दाना, संतुलित आहार आप घर पे कैसे तैयार कर सकते हो, क्योंकि बाज़ार में बिकने वाले हैं उनमें बहुत सारी की मिलावट हो रही है। कई सारे कंपनियां तो ऐसे कर रही हैं कि पैसे कमाने के नाम पे हमें वारदाना, उसको पीस को सड़ा हुआ वारदाना होता है उसको पशुओं को खिला रही है और पता नहीं कितने तरीके का गंद खिलाया जा रहा है। आज मैं आपको अपने घर पर आप कैसे अच्छा दाना तैयार कर सकते हो जिससे आपके पशु अच्छा दूध देंगे और आपके पशुओं की सेहत अच्छी बनी रहेगी और वो गाभन समय पर होंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों वैसे तो दाना बनाने की बहुत सारी विधियां हैं, मैं आपको वो विधि बता रहा हूं कि जो सबसे बेसिक है, जिससे आप आसानी से अपने घर पर दाना बना सकते हैं। इसमें से कुछ चीज़ें आपको घर पर ही मिल जाएंगी और मैं आपको करके इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि हमारी कोशिश रहती है आपको जितना ज़्यादा उदाहरण से प्रैक्टिकली बताया जा सके वो बेहतर है। इसलिए आप वीडियो पूरा देखें, क्योंकि अंत में मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको इसको पशुओं को कैसे डालना है जिससे आपको अच्छा दूध मिले और आपके पशु स्वस्थ रहें। तो वीडियो पूरा देखें। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अनाज चाहिए। मैंने गेहूं ले रखी है क्योंकि गेहूं मेरे पास घर पे अवेलेबल है। आप इसमें बहुत सारे अनाज अन्य भी ले सकते हैं, मक्की, जई वगैरह, जौ वगैरह भी डाल सकते हैं आप इसमें। 50 से 60% आप अनाज ले ले लीजिए। अगर आप बाज़ार से लेके आ रहे हो, आपका बजट सही है, तो आप काफ़ी तरीके का अनाज भी लेके आ सकते हो, सभी को मिक्स कर सकते हो। 50 से 60% आप अनाज ले लें और उसके साथ ये मैं आगे minaral mixture पड़ा है, इसका मैं आपको बाद में बताऊंगा इसको कैसे कैसे यूज करना है पशुओं के लिए। और ये दालों का चारा, दालों का जो बचा हुआ होता है, वेस्ट होता है, दाला मिक्स दालों का वेस्ट है, ये वो है, ये 30 रुपये किलो के हिसाब से आपको बाज़ार से मिल जाएगा। और ये सूं है जो कि पशुओं के लिए, उनके पाचन शक्ति के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये भी महत्वपूर्ण रखती है, इसको भी दाने में अवश्य ऐड करें। और ये mitha soda है, ये भी पाचन शक्ति को मजबूत करता है और पशु पानी अच्छे से पीता है। इसके ऐड करने के बाद सबसे महत्वपूर्ण होते हैं ये होते हैं badeven। Badeven आपके क्षेत्र के हिसाब से आप इनको क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता, और ये काफ़ी ज़रूरी होते हैं, काफ़ी आवश्यक होते हैं। इनसे पशुओं को दूध बढ़ता है और काफ़ी हेल्दी रहते हैं पशु। अगर आपका पशु आपके हैं जो वो दाना खाने में आनाकानी करते हैं तो आप उनमें गुड़ भी पीस के मिक्स कर सकते हो। अगर आप दाने की मात्रा को बढ़ाना चाहते हो, अगर आप ज़्यादा दाना बनाना चाहते हो और लागत कम करना चाहते हो, तो इसमें आप चोकर भी ऐड कर सकते हो, जो कि 12 से 15 रुपये किलो के हिसाब से आपको आपकी लोकल आटा चक्की से मिल जाएगी।
और मैं भी इसमें आटा चक्की से जो चावल का बचा बचा हुआ वेस्ट होता है वो भी मिक्स करूँगा। और जो आप सामने ये पैकेट देख रहे हो, ये minaral mixture होता है और इसमें बहुत सारे खनिज तत्व होते हैं जो कि हमारे पशुओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि हम सब ऐसा हरा चारा नहीं दे, सभी प्रकार का हरा चारा नहीं दे सकते जिसमें हर प्रकार के तत्व हों। ये उन तत्वों की कमी को पूरा करता है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसमें ये छः के जी का पैकेट है, इसको मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ। और इसकी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसको आप कभी भी दाने के अंदर मिक्स मत करें। इसका मैं आपको अंत में दिखाऊंगा इसको आपको कैसे डालना है अपने पशुओं को, जिससे कि आपको अच्छा दूध मिल सके। और जैसे कि मैंने आपको दिखाई दिया है कि मैंने अपना क्या क्या ले रखा है, उसमें मैं गुड़ और चोकर मिक्स क्यों मिक्स नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे इनकी आवश्यकता नहीं है, इनको मैं साइड कर देता हूँ। और अब मैं इनको अच्छे से इनमें मिला देता हूँ। और सबसे पहले मैं बड़े में मिला रहा हूँ और फिर ऐसे ही मैं सभी चीज़ों को मिला दूँगा। और इसमें मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गया, मैं इसमें नमक नमक भी ऐड करूँगा। नमक भी काफ़ी ज़रूरी होता है हमारे पशुओं के लिए, क्योंकि अगर उनमें साल्ट की कमी होगी तो वो इत, इतना अच्छा दूध उत्पादन नहीं कर सकते और उनमें कोई न कि, किसी न किसी प्रकार की कमी रहेगी। तो इसलिए आप इसमें नमक भी ज़रूर ऐड करें। और नमक का पैकेट मैं आपको अब दिखा देता हूँ। नमक भी मैं ऐड कर रहा हूँ, टाटा नमक ले रहा हूँ मैं भी। और घर पर तैयार दाने का तो आप बात ही अलग है, क्योंकि जो आप बाहर से दाना लेके आओगे उसमें तो आप पता भी नहीं लगता व्यक्ति को भी इसमें क्या क्या है और क्या क्या नहीं है। और इसमें मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण और बताऊँ, इसमें आप खल खल होती है जो badeven की खल, वो भी ऐड कर सकते हो, लेकिन उसको मैं अलग से डालता हूँ, पशुओं को बीच बीच में डालता रहता हूँ। वो आपको अलग से भी आप डालते डा, डाल सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं इसके अंदर आपको ऐड करना। और इस और इसके अलावा आप इसमें channe ka chilka आता है वो भी ऐड कर सकते हो। इसको अच्छे से मिला लें, जैसे आप देख से देख सकते हो, अच्छे से मिला के इसको आप और चक्की से जाके आप चोकर वगैरह भी इसमें ऐड कर सकते हो, क्योंकि वो भी एक सस्ती पड़ती है। और जो चावल का वेस्ट बचा होता है वो भी ऐड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल सस्ता पड़ता है। आपका ये कुल मिला के बीस से बाईस रुपये किलो का बन जाएगा। और जब आपका ये पिस के तैयार हो जाएगा, ये थोड़ा कुछ ऐसा होएगा। इसकी पिसाई आप थोड़ी सी मोटी करें, मेरी इसने अब की बार थोड़ी सी बारीक कर दी है। और इसको आप अपने पशुओं के दूध के हिसाब से, दूध के हिसाब से ले लें। अगर आपका पशु दस के जी दूध देता है तो आप एक दिन में पाँच किलो दें और ढाई के जी एक इसमें दें। और इसमें मैं ये देख सकते हो आप, ये सून ऐड कर रहा हूँ क्योंकि मेरी गाय को थोड़ी सी लूज मोशन की प्रॉब्लम है। और।
और अंत में minaral mixture add करना होता है। जब minaral mixture सही समय तभी है जब आपको पशु को दाना डालना है, तभी आप minaral mixture को डालें, अदरवाइज़ आप इसको ढककर अच्छे से बंद करके रखें। और जैसे मैंने अब इसको ऐड कर दिया है और अब मैं अपनी इसके गाय को दूंगा। गाय देखो देखो भाइयों आप कितने चाव से खाती है इस दाने को घर पर तैयार किए हुए को। और मैं इस पर डाल रहा हूँ, जैसे कितने चाव से खा रही है। जो मैं बाहर से लेके आता था उसको इतने चाव से नहीं खाती थी। और तो इसलिए मैं आपको अब भैंस को भी दिखाऊंगा कि भैंस भी मेरी कैसे अच्छे से खाती है। और इस वीडियो बनाने का मकसद यही था कि भाइयों आपको आपके पशुओं को अच्छा दाना मिल सके और घर पर ही मिल सके और आपकी लागत भी कम आए और आप अच्छा दूध उत्पादन ले सकें और अच्छे पशुपालक बन सके। और मैं अब इसको भैंस को डालूंगा और भैंस अभी देखें घास नहीं खा रही है और जैसे ही मैं इसको डालूंगा और इसको सारे के सारा घास ये खा जाएगी। और जब अच्छा पशु रजेगा, खाए पिएगा, तभी अच्छा दूध देगा। और दूध के लिए कई और कारण भी होते हैं। अच्छा दूध लेने के लिए आपको आपके चारे पे भी डिपेंड होना पड़ता है, चारा भी आपको अच्छा होना चाहिए और उस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा।
और अंत में दोस्तों मैं मैं आपसे इंतज़ार करना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें। मैं पहली बार एम रख रहा हूँ दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप अवश्य पूरा करेंगे। आज का एम है 500 लाइक का, तो आप लाइक करें। मैं आगे ऐसी वीडियो तभी बना बना पाऊँगा, तभी प्रोत्साहित होता हूँ, तभी हमें पता लगता है हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है। अगर आप चैनल पे नहीं हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपका कोई भी सवाल है तो मुझे आप कमेंट में लिखें।